ओके गाइस तो कैसे आप सब? दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। आज की वीडियो के ऊपर दोस्तों हम बात करने जा रहे हैं कि facebook switch account जो है, जहां पर हम जो है एक फेसबुक आईडी हमारी होती है और उसी के साथ दोस्तों उसी नंबर पे, उसी चीज पर, उसी के साथ हमारी दूसरी आईडी भी बन जाती है, जिसको आज की वीडियो के ऊपर हम रिमूव करने वाले हैं। और बहुत ईजी स्टेप मैं आपको बताने वाला हूं। अगर आपका दूसरा अकाउंट बन गया उसको भी आप रिमूव करना चाहते हैं, वही सेम तरीका आपको देखने को मिलेगा, जिससे दोस्तों आप ईजिली रिमूव कर पाएंगे। और इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। तो चलते हैं मोबाइल पर, देखते हैं कि हमें अपनी फेसबुक की जो दूसरी आईडी बन चुकी है उसको किस तरह से रिमूव करना है।
ओके गाइस, तो यहाँ पर आ चुके हैं भाई मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर। दोस्तों सबसे पहले दोस्तों हमें जस्ट करना क्या होगा कि अपने फेसबुक ओपन कर लेनी है। अब यहाँ पर दोस्तों क्या है कि दोस्तों मैंने जो है वो अपनी फेसबुक आईडी पर दोस्तों एक मेरी प्रोफाइल बनी हुई थी और दूसरी मैंने प्रोफाइल अपनी उसी उसी जो फेसबुक प्रोफाइल के साथ मेरी अगली जो है वो फेसबुक अकाउंट जो है वो क्रिएट हो गया, फेसबुक पेज जो है वो वो भी क्रिएट जो है वो मेरा हो गया। अब मैं यहाँ पर आपको चेक करवाता हूँ दोस्तों क्या सीन हुआ क्या नहीं हुआ, तो वो सारी चीज़ें मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर कि यहाँ से दोस्तों मुझे जो वो ऑप्शन देखने को मिलता है नीचे क्रिएट का, और मैंने क्रिएट कर ली और मेरी ये भी प्रोफाइल बन गई और ये भी बन गई। दूसरे जो नीचे हैं वो दो मेरे पेज अलग से हैं। अब दो प्रोफाइल बन गई एक ही अकाउंट पर, तो मैं इसको जो है वो रिमूव करना चाहता हूँ, हटाना चाहता हूँ, तो कैसे करना होगा। अब दोस्तों मैंने एक वीडियो देखी थी जिस पे बिल्कुल भी जो है वो गलत बताया हुआ था सारा के सारा, जो कि आपको तरीका ही नहीं बताया गया वो। तो भाई अगर आपने फेसबुक को अपडेट नहीं किया, ये अपडेट वाला मैं फीचर्स आपको बताने वाला हूँ कहाँ पर हमें ये ऑप्शन देखने को मिला है। अब कुछ लोग जब वो पुरानी फेसबुक को यूज़ कर रहे होंगे तो भाई आपको मैं यहाँ पर रिकमेंड करूँगा कि आप जाओ फेसबुक पे फेसबुक को अपडेट करो प्ले स्टोर से, तो आपकी यही फेसबुक ओपन हो जाएगी। अगर इस तरह की तो फिर सीन ही कुछ अलग है, तो आप इजीली कर सकते हो। कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और आगे आपको सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको अकाउंट सेंटर का ऑप्शन देखने को मिलता है और साथ में दोस्तों हमें see more in account center का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर दोस्तों हमें ये ऑप्शंस देखने को मिलते हैं जो कि नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद अकाउंट सेटिंग्स के ऊपर हमें अकाउंट्स का ऑप्शन देखने को मिलता है, पर्सनल डिटेल्स का ऑप्शन देखने को मिलता है और पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन देखने को मिलता है। लेकिन हमें पर्सनल डिटेल्स के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमें ऑप्शंस देखने को मिलेंगे और नीचे दोस्तों हमें अकाउंट ऑनरशिप एंड कंट्रोल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। मैंने इसके ऊपर क्लिक करना है और नीचे दोस्तों डीवैक्शन, यहाँ पर हमें डीएक्टिव मतलब आपको जो अकाउंट है वो डिलेक्शन हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा। नीचे लिखा भी हुआ है टेम्परेरी डीएक्टिव है और पर, परमानेंटली डीएक्टिव हो जाएगा, ठीक है, परमानेंटली भी हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आप निचले वाले पे क्लिक कर दो।
यहाँ पर जो आपकी एक प्रोफाइल से मतलब एक फेसबुक आईडी जो मेन है और दूसरी भी उसी पे बन गई तो वो कैसे होगा? देखें, अब दूसरी मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है तीसरी, ठीक है, ये तो मेरा इंस्टाग्राम का अकाउंट है ना, और ये मेरा जो है वो फेसबुक आईडी है, तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा जो मेरी न्यू बन गई थी, ठीक है, जिसे मैं रिमूव करना चाहता था। अब यहाँ पर सारी डिटेल लिखी हुई है, अगर आप पढ़ना चाहें तो आप पढ़ भी पाएंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने ये पेज आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आने के बाद वो कह रहे हैं कि भाई आप अपना पासवर्ड लिखो, ठीक है। यहाँ पर मैं अपना पासवर्ड लिख लेता हूँ। लो जी, मैंने पासवर्ड अपना लिख लिया है, टाइप कर लिया है। तो यहाँ पर मुझे ये देखने को मिलेगा ऑप्शन, और वो कह रहे हैं कि यहाँ पर आप टेम्परेरी करना चाह रहे हो, ये मतलब जो कुछ भी यहाँ पर आप करना चाह रहे हो वो यहाँ पर आपको ऑप्शन दे दिया जाएगा, और यहाँ पर आप इसको कंटिन्यू करेंगे। वो भी यहाँ से आप टेम्परेरी बैक भी आप करना चाहें तो वो बैक भी कर सकते हैं। अगर आप परमानेंटली करना चाहते हैं तो भाई यहाँ पर मुझे लगता है कि परमानेंटली का ऑप्शन नहीं देखने को मिल रहा है। सो यहाँ पर हम टेम्परेरी पे क्लिक करेंगे, ठीक है। टेम्परेरी का ऑप्शन भी नहीं देखने को मिल रहा, तो भाई मैं कंटिन्यू पे ही क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद वो कह रहे हैं कि भाई आपका टेम्परेरी नहीं है, यहाँ पर सात दिन के अंदर आप रीएक्टिव कर सकते हैं। अगर सात दिन के बाद आप एक्टिव नहीं कर पाएंगे तो ये परमानेंटली ख़त्म हो जाएगा। तो ये सीन है, बाकी आपको ओके करना है। ओके करने के बाद आपको अगला ऑप्शन देखने को मिलेगा डीएक्टिव माई प्रोफाइल, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों मुझे अगला पेज अब देखने को मिलेगा, जो कि ये देख सकते हो अब स्विच हो चुका है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आता हूँ अपने पर, मेरा मेन जो अकाउंट है जिसको हमने सेलेक्ट किया था, जिसको रिमूव किया, वो नहीं यहाँ पर देखने को मिलेगा। जो मेन है वो मेरा यहाँ पर ही रहेगा। आ, कुछ लोग ये सोच रहे होंगे कि यार आ, कभी मेरा मेन ही ना उड़ जाए, तो ऐसा नहीं होगा। जो आपने सेलेक्ट की है उसी को आप डिलीट कर पाओगे। अब मैं यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पर देख पाओगे मुझे एक तो क्रिएट का ऑप्शन देखने को मिल गया और दो मेरे पेज जो भाई वाला जो ऑप्शन देखने को मिल रहा था वो यहाँ पर मुझे इस जगह पर अब नहीं देखने को मिल रहा, वो डीएक्टिव हो गया है। अब यहाँ पर अगर मैं उसको एक्टिव करना चाहूँ तो वो सात दिन से पहले पहले मैं उसको एक्टिव कर सकता हूँ। तो ये सीन है। इस तरीके से दोस्तों आप इसको ईजिली रिमूव कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी है लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।